आ गया हुए बाबुजी आमर, बेटा आ गया तु और आपके आशिर्वास से बात पकी भी हो गई आमर बेटा, आज तुने मेरी सारे इच्छा है पुरी कर दी जिस लड़की से तेरे योग मिले है न, वो लाखों में एक है मुझे लाखों में एक नहीं, लाखों का दहेज लाने वाली बहु चाहिए सिर्फ लड़की देख के आया या दान दहेज की विबात की क्या आप बात करती हो मा, बहु तो खुद अपने आप में एक दहेज है और फिर जो अपनी बेटी हमें सौब रहा है, उसके पास हमें देने को बाकी क्या रहा तो क्या तु बिना दहेज की ब्या करेगा एक हो नदेव क्या मा, दहेज, मांगना, भीग, मांगने के बराबर होता है और भीक की रोटी से आदमी जिन्दा तो रहता है, लेकिन उसका जमीर मर जाता है मेरे हाथों में अभी भी इतनी ताकत है, कि मैं खुद कमा कर आप लोग की सेवा कर शकूँ आए मैं बापशी आए मिला अरे भागयवान, वो पानी तो दे दो यह लो, वो दहिश पर पानी फेर कर आगया, तुम गला कर कर लो तेखो, शादी तो तुमने पकी कर दी है, लेकिन उसके खर्च के बारे में भी कुछ सोचा है मैं तो उस बलाप पर एक पैसा भी खर्च नहीं करूँगी पहने हुए कपड़ों में इस चौखर से बाहर नहीं किया, तो मेरा नाम भी मगता नहीं तुम्हारा नाम ममता जरूर है मा, मगर तुम्हारे अंदर ममता जैसी कोई चीज ही नहीं सूरच सूरच यह सब तुम्हारे सर चढ़ाने और बेंतिया लाड़ प्यार करने का असर है परना सेथ धनराज के घर के संसकार ऐसे नहीं थे किस संसकार की बात कर रहे हैं आप सेथ साब बेटी को बाप के सामने खुंगड निकालना पड़ता है क्या इस संसकार की बात कर रहे हैं आप सूरच आपकी गाय जैसी बेटी आपके मुझसे बेटी शब्स सुनने के लिए तरस्त रहती है या इन संसकारों की बात कर रहे हैं आप अपनी बेटी को अभागण और मनूस का नाम देका जिन्दगी बर उसे नफ़त करते रहें आप या फिर उन्स अजगारों की बात कर रहें आप राज अजगारों की तुहाई देने का हक सिर्फ माबाप का होता है सेट शाप और माबाप बनने के लिए सिर्फ आवलाद को पैदा कर देना ही काफी नहीं होता जयते का है सेट साप रुकिये सिर्फ थप पर मार देने से आपकी जिम्मेदारियां खतम नहीं हो जाती मैं अपनी बहें की शादी के लिए आपसे चेक साइन कराने लाया हूँ मैंने भीक और खेरात देना बंद कर दिया है मैं भीक नहीं अपना हक माग रहा हूँ सेट साप और जिसके ना मिलने के सुरत में मैं आपको कोट में खाड़ा कर दूँगा मुझे कोट में खाड़ा करेगा, मुझे से धनराज को, हास से धनराज को, मैं अपनी बेहन की खुशी के लिए कुछ पिकर सकता हूँ तुम्हे ठीक है, मैं जेक भी कोट में ही साइन करूआ कैसे बाते कर रहे हैं आप, कम से कम अपनी इज़त का तो खयाल कीजिए लोग क्या कहेंगे, कि बेटे ने बाप पर वकड़ा मा कर दिया, और फिर एक चैकी की तो बात है, साइन कर दीजे, कम से कम इस बाहने उस महनुष से हमारा पीछा तो छुटेगा यह ले, अगर इतना याद रखना, आज के बाद तुझे मेरी दॉलत में से फूटी कौरी भी नहीं मिलेगी हाँ, ठूकता हूँ मैं आपकी दॉलत पर, ठूकता हूँ मैं, हाँ सेटन राज, ठूकता हूँ मैं आपकी इस दॉलत पर, ठूकर मारता हूँ मैं, ठूकर अगर आज बेरी बेरी की शादी नहीं होती तो मैं आपके समने कमी नहीं आता आज तो राज, नफरत है मुझे आपकी इस तो रत से, नफरत है फॉजी मिला है बाराबोर की बंदूग वाला, सारी राज शिकार करेगा इस सोने की हिर्नी का लेकिन किरश, तिछे कैसे बता, तुम आई तो शादी हुई ही नहीं मुझे एक फॉजी की बीवी ने बताया था किरी बागते बाबुजी बाबुजी, माफी चाहती हूँ जो बिना आपकी मर्जी आपके सामने आई हूँ मगर बिदाई केशन ने आपकी अभागन बेटी के पैरों में इतनी ताकत भर दी कि मैं अपने आपको आपके पास आने से रोक न सकी मेरे पैदा होते ही आपने मेरा मू न देखने का जो प्रण लिया था वो प्रण न तूटे इसलिए मैं मैं कभी आपके सामने नहीं आई आज मैं आपका घरांगन छोड़ कर जा रही हूँ आपका अशिरवाद लेने आई हूँ मगर देखिये देखिये आज भी मेरे मू पर घूंगट है लेकिन ये कर्मों का कैसा लेख है बाबुजी कि एक बेटी अपने बाप के सामने घूंगट की ओट में खड़ी है मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए बाबुजी बस जिर्फ एक बार मुझे बेटी कहकर फिर सर पर हाथ रखकर मुझे आशिरवात देजिए सिर्फ एक बार बाबुजी सिर्फ एक बार फिर अगर आपके जीते जी मैं मर भी जाओं तो मेरी लाश पर मैंके की चुनरी आपकी इच्छा हो तो ओडाना तो इस कंगाल करोर पती से क्या मांग रही है दिदी हरे इनकी मिलों में तेरे लिबास के लिए चुनरे नहीं पेटी का बाप के सामने मुझ छुपाने के लिए परदे बनते हैं चलो उठो दिदी रो मत अरे सेट बेटी की पिदाई की वक्त तो पथर भी दिल बन जाते हैं मगर आपका तो दिली पथर बन चुका है लोग लोग तो औरों की बेटी का कन्यादान करके पुन्य कमाते हैं पर आपके फाग्यम में तो अपनी खुद की बेटी का कन्यादान नसीब नहीं चलो दिदी आज तक आज तक मैंने तुम्हारे भाई होने का फर्ज निभाया है पर अब बाप होने का फर्ज भी मैं निभाऊंगा हाँ दिदी मैं ही तुम्हें विदा करूँगा चलो सेट धन राज मारी मिनमे आग लग गई है क्या सबकु जलकर राख हो गया हम कहीं कहीं नहीं रहे क्या हुआ मैं कुछती हूँ क्या हुआ हम बरबाद हो गई ममता मिल में आग लग गई सबकु जलकर राख हो गया क्या हम कहीं के नहीं रहे हम कहीं के नहीं रहे देख लिया बाबो जी आज तक आप अपनी जिस पेटी को अभागण और अभशागून मानते रहे, आपका पूरा वजूद उसके पैरों की धूल का मौताच था उसे जनम दे कर आपने दिया ही क्या है, तिरसकार, घूंगट सुरज, तो मत बहलो मा, तूटे वे शिशे भी अगर जोड़े जाते हैं, तो उनमें दरार पड़ जाती है, मगर आप लोग उने तो दिल तोड़ा है, दिल, अगर मेरी पहन अभागन होती, तो उसके पैदा होता ही, आप मिलमस्तूर से मिल मालिक नहीं बन जाते, आज आपक कुछ भी था, उसके पैदो के प्रताप से, हर्यापका भाग्या विदाता ने आपके मात्य पर नहीं, लक्षभी के पैदो के तलवे में लिखा था, शायद इसलिए, उसके इस चाकुछ से बाहर कादम रखते ही, आपका सब कुछ जलकर राख हो गया, और आपके चीवन मे अजया हो किया, आपके अगया!